नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बस्वागत है यूटूब चैनल माई सिटी माई लाइप पर मैं इस वक्ट गुरादरी मट पर हूँ यह मट उत्तर परदेश के मौजीले के मुहमदाबाद गोना तैस्किल के करहां बजार के पास में है यह मट पुर्वांचल के प्राचीन घरोरों में से एक है इस मट का इतिहास लगवग 400 साल पुराना है यहां प्राचीन मंदिरों के मद बाबा घंस्यामदाजी की समाधी पर माथ हट टेक कर तथा पवित्र सरोवर में डूपकी लगा कर सरद्धालू अपने आपको धने मानते हैं यहां हर साल कार्तिक पुर्णिमा के दिन एक विसाल मेले का आयोजन किया जाता है जिसका एक अपना एतिहासिक महत्त्व है इस मेले के दोरान लाखों सरद्धालू बाबा के दर्सन के लिए आते हैं गुरू पेडिमा पर जन्पत के कोने कोने से पहुचने वाले सरद्धालू अपनी मन्ते मांगते हैं तथा यहां के पवित्र सरोवर में स्नान कर सारारी कस्टों से छुटकारा पाते हैं। एक कहवत के अनुसार लगभग चार सो वर्सपूर चकजागफरी गाउं के निवासी बाबा घंस्यामदाज जी गाउं के जंगल में अपनी गया चराने के लिए प्रती दिन के अनुसार उनकी माता दोपहर का बोजन लेकर उनके पास आई पर पानी लाना भूल गए खाने के बाब बाबा ने मा से पानी मांगा तो मा ने कहा मैं गाउं जाकर पानी लेकर आती हूं तब ती दोपहर होने के कारण मा के परसानी को देखते हुए बाबा ने कहा मा पास में पड़े इस पत्थर को हटा दो उसमें से पानी निकल जाएगा बेटे के बार-बार आगरह करने पर माता ने वैसा ही किया तो वहां सुच जल की धारा फूट पड़ी तब से वही धारा पोखरे कुरूप में विद्धमान है आगे चल कर इस पोखरे को पक्का बना दिया गया इस पोखरे का जल आद तक कभी नहीं सुखा इस पोखरे में भारत के साथ समुद्रों का जल भी डाल गया है झाल झाल